अब बात करते हैं हम अपने arrangement of bolt, arrangement of rivet. Arrangement करना है कि हम अपने बोल्टों को किस तरीके से अरेंज करें, आगे पीछे ऊपर नीचे, जिससे कि जो मेरा उन पर लोड आए, मतलब टेंशन में जो मेरी कवर प्लेट फेल हो वो मिनिमम से मिनिमम कोशिश होगी वो फेल ना हो, या हो तो फिर एक बहुत अच्छे खासे लोड होने के बाद, क्योंकि ये जो अरेंजमेंट है रिवेटिंग का और बोल्टिंग का, ये बड़ा इम्पैक्ट डालता है कि इस पर टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट पे। तो कैसे डालता है देखते हैं, चलो। तो यहाँ पे पहली क्या है, चेन रिवेटिंग है। चेन रिवेटिंग के अंदर मतलब है कि लाइन में सारे चेन में बोल्ट लगे हुए हैं। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर तुम देखो एक लाइन ये रही, एक लाइन ये रही, चेन में सीधी सीधी लाइन में बोल्ट हैं, तो ऐसी बोल्टिंग क्या कहलाती है, चेन रिवेटिंग कहलाती है। तो यहाँ पे जो ये नेट एरिया आएगा वो क्या है, B into three D into D D. Three D क्यों, कि अगर इस लाइन में बात करें तो कितने बोल्ट है, तीन बोल्ट हैं, तो तीन बोल्ट माइनस कर दिए, ठीक है। डायमंड रिवेटिंग में क्या है, अगर मैं थोड़ा पैटर्न अरेंजमेंट डायमंड रिवेट की तरह दूँ, डायमंड रिवेट की देने तरह देने का मतलब ये है कि एक बोल्ट पहले एक बोल्ट लगाया, फिर दो बोल्ट लगाए, फिर तीन बोल्ट लगाए, इस तरीके से कुछ ये पैटर्न बनना है ना, ये वाला, ये वाला, ये क्या है, एक डायमंड की तरह का पैटर्न बनना है। तो ये जो डायमंडिंग पैटर्न है इस, इस तरीके से भी दे सकता हूँ। इसमें जब मैंने इस तरीके से दिया तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो ए नेट निकल के आया, क्या निकल के आया, ए नेट निकल के आया है, वो निकल के आया बी, अरे हम्म, वो निकल के आया B minus D into T, B minus D into T किस पे, सेक्शन वन वन पे। सेम टू सेम अगर हम ये चीज़ ऊपर वाले सेक्शन पे वन वन पे बात करते हैं, अब जब ये चेन रिवेटिंग की तो यहाँ पे सेक्शन वन वन पे कितना निकल के आया, B minus three D. Three D मतलब तीन बोल्ट आ रहे हैं प्लेट में, तो तीन बोल्ट होगा, एरिया माइनस होगा उसमें प्लेट के एरिया में से, तो वही नेट एरिया निकलेगा जो उसे फेलियर से बचाएगा, किससे, जो टीयरिंग फेलियर होगा प्लेट का, ठीक है। तो दोनों में क्या डिफरेंस आया है कि आ, पहला तो ये पता चला कि जो एरिया निकल के आया है ए नेट, वो चेन रिवेटिंग के लिए कम आएगा क्योंकि इसमें से माइनस हो रहा है थ्री डी, और इसके लिए डायमंड रिवेटिंग में ज़्यादा आएगा क्योंकि इसमें से सिर्फ वन डी माइनस हो रहा है डी, तो इस वजह से किसका चेन रिवेटिंग का एरिया कम आएगा और, और डायमंड रिवेटिंग का ज़्यादा आएगा। तो जो स्ट्रेंथ होगी, क्योंकि एरिया इंटू स्ट्रेस, तो जो स्ट्रेंथ ज़्यादा किसकी होगी, डायमंड रिवेटिंग की होगी, ऑब्वियसली सी बात है। तो ये पैटर्न मैंने बताया ना कि अफेक्ट करते हैं किसको, स्ट्रेंथ को, टीयरिंग स्ट्रेंथ को प्लेट को। तो अभी तो मैं समझ में आने लगा हो किस किस तरीके से अफेक्ट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, देखो नोट में कुछ चीज़ बताने जा रहा हूँ। अब क्या होता है, जो diamond riveting is more efficient than chain riveting. क्यों एफिशिएंट है, पहला पॉइंट क्या है, diamond riveting is more efficient than chain riveting. क्यों मोर एफिशिएंट है, क्योंकि जो एरिया आ रहा है चेन रिवेटिंग से ज़्यादा आ रहा है किसमें, जो डायमंड रिवेटिंग में नंबर ऑफ बोल्ट वही हैं, सारे मेंबर भी वही हैं, कंपोनेंट भी वही हैं, पर एरिया जो ज़्यादा निकल के आ रहा है किसमें, डायमंड रिवेटिंग में। ये बोल्ट तो देख लो हमने बराबर बराबर प्रोवाइड किए हैं, थोड़ा बोल्ट कम ही प्रोवाइड हो गए हैं किस वाले में, इसमें डायमंड रिवेटिंग में, पर एरिया ज़्यादा निकल के आ रहा है और स्ट्रेंथ टेंशन में किसकी ज़्यादा निकल के आ रही है, डायमंड रिवेटिंग की आ रही है। तो इस वजह से हम कहते हैं डायमंड जो रिवेटिंग है मोर एफिशिएंट है देन चेन रिवेटिंग। दूसरा पॉइंट है because only one bolt hole diameter is deducted from the width B, so P T is maximum. वही मैं बोल रहा हूँ कि जो एक ही जो डायमंड रिवेटिंग में सिर्फ एक ही बोल्ट आ रहा है, डायमंड रिवेटिंग में सिर्फ कितना बोल्ट आ रहा है, एक ही बोल्ट आ रहा है, तो इस वजह से जो वहाँ पे माइनस होगा वो एक ही होगा। और वहाँ पे जो चेन रिवेटिंग में क्या हो रहा है कि वहाँ पे तीन तीन बोल्ट आ रहे हैं ए वन वन क्रॉस सेक्शन पे, तो वहाँ पे तीन होंगे तो वहाँ पे एरिया कम होगा, तो ऑब्वियसली से जो स्ट्रेंथ आएगी पीटी की वैल्यू वो क्या आएगी, कम ही आएगी। ठीक है, तीसरा पॉइंट है in diamond riveting at critical section three three. अब देखो मैंने बताया था क्रिटिकल सेक्शन थ्री थ्री क्यों है, क्योंकि जब लोड पहले अगर हम बट जॉइंट की बात कर रहे हैं तो पहले मेन प्लेट पे होता है वन वन पे, धीमे धीमे वो टोटल लोड कहाँ पे ट्रांसफर हो जाता है, आखिर में आता है तो कवर प्लेट पे ट्रांसफर होता है। तो जब आखिर पे यहाँ पे पहुँच जाएगा तो पूरा लोड किस पे, कवर प्लेट पे आएगा, तो मैक्सिमम लोड तो कवर प्लेट में यहीं पे आएगा, और जो फेलियर होगा कवर प्लेट पे कितने पे होगा, तीन तीन थ्री थ्री पे होगा। अब जो थ्री थ्री वाला जो सेक्शन है, कौन सा वाला, थ्री थ्री वाला जो सेक्शन है, इस पर तीन मेरी क्या है वो बोल्ट लगे हैं, और तीन बोल्ट लगे हैं तो जो एरिया निकल के आएगा वो भी फिर ऐसे चैन की तरह के ही आएगा, जैसा चैन में आ रहा था B minus three D into T, तो जो नेट एरिया इतना ही आ रहा है सेम टू सेम। तो यहाँ पे मेरा जो सेक्शन है फेल होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं इस जगह से। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो, जो इसका पैटर्न है इसके अरेंजमेंट को थोड़ा चेंज करते हैं। रहता वो डायमंड रिवेटिंग है पर उसका अरेंजमेंट थोड़ा क्या हो जाता है चेंज। तो पढ़ो पॉइंट नंबर थ्री में क्या गया, in diamond riveting at critical section three three, जो सेक्शन हमारा क्रिटिकल है थ्री थ्री ये वाला, cover plate strength is less. Less क्यों लेस है, क्योंकि वहाँ पे जो तीन बोल्टों का उसमें क्या है डाया मेरा क्या है माइनस कर दिया गया है, तो उस वजह से जो माइनस कर दिया तो ए नेट निकल के आएगा, कम निकल के आएगा। ठीक है, because of more number of bolt hole, ज़्यादा बोल्ट होल है so the increase the strength of cover plate, तो ज़्यादा बोल्ट होल है तो उसका एरिया कम हो जाएगा तो स्ट्रेंथ कम हो गई। तो इस चीज़ को हमें काउंटरेक्ट करने के लिए, हटाने के लिए तो क्या किया, so to increase the strength of the cover plate, उस जगह स्ट्रेंथ बढ़ानी है अगर कवर प्लेट की, a variation of diamond riveting as shown in figure is the best arrangement. तो हम क्या करेंगे वहाँ पे कि जो अरेंजमेंट होगा बोल्टिंग का तो वो कुछ इस तरीके से कर देंगे जो तुम्हें नीचे फिगर में दिख रहे हैं। इसे थोड़ा जूम कर लेते हैं। हाँ, इस बारे फिगर में अब यहाँ पे तुम क्या देख पा रहे हो, यहाँ पे देख पा रहे हो ये क्या है, सिर्फ यहाँ पे थ्री थ्री में सिर्फ एक बोल्ट है। अब यहाँ पे टू टू पे दो हैं और यहाँ पे भी टू दो हैं और वन वन पे भी क्या है वन है, क्योंकि मेरा क्रिटिकल सेक्शन थ्री थ्री था, क्योंकि ओवरऑल जो लोड था पी जो स्टार्टिंग में लग रहा था वो आखिर तक पहुँचते पहुँचते सारा कवर प्लेट पे ऊपर वाली पे पी बाई टू हो जाता है, नीचे वाली पी बाई टू हो जाता है। तो मेरा क्रिटिकल सेक्शन वही होता है क्योंकि कवर प्लेट पे सबसे ज़्यादा लोड उसी सेक्शन पर आ रहा है। अगर उस जगह तीन बोल्ट होते, अगर डायमंड रिवेटिंग वाला जो पिछला पैटर्न था वो प्रोवाइड करता तो मेरा ऑब्वियसली सी फेलियर वहाँ होता। तो उस चीज़ को मैंने क्या कर दिया, जो थोड़ा पैटर्न में थोड़ा वेरिएशन कर दिया, ऊपर नीचे कर दिए, बोल्ट आगे पीछे कर दिए। तो अब बोल्ट का अरेंजमेंट रहा डायमंड पर, मैंने वहाँ आखिरी में क्या था ना एक बोल्ट प्रोवाइड कर दिया, जिससे कवर प्लेट का जो टोटल एरिया है उसमें से एक होल का एरिया डिटेक्ट होगा, तो एरिया मैक्सिमम रहेगा एज़ कंपेयर टू जो टू टू सेक्शन पे है उसके मुकाबले। तो अगर एरिया ज़्यादा रहेगा तो उसमें स्ट्रेस का मल्टीप्लाई करूँगा तो स्ट्रेंथ क्या आएगी, ऑब्वियसली सी ज़्यादा आएगी आएगी। तो ये पैटर्न है, बोल्ट किस तरीके से अरेंज कर रहे हैं, रिविट रिवेट किस तरीके से अरेंज करने लगा रहे हैं, इसका सीधा सीधा असर किस पे पड़ रहा है, टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट पे पड़ रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हम जो आगे प्रोवाइड करेंगे तो बेस्ट अरेंजमेंट क्या कहलाता है, ये डायमंड रिवेटिंग वाला कहलाता है, कौन सा वेरिएशन वाला। तो ये हमारा चीज़ थी, इंपॉर्टेंट नोट था जो डिस्कस करना ज़रूरी था। तो ये क्या, तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से बना भी दिया है, तुम ये देख सकते हो। पॉइंट नंबर चार में क्या है, चेन रिवेटिंग में मेरा सेक्शन वन वन पे क्या हो रहा था, बी माइनस थ्री डी, तीन बोल्ट थे तो उसमें से थ्री डी घट रहे थे, और डायमंड रिवेटिंग में तो सिर्फ एक बोल्ट था तो बी माइनस डी घटा रहे थे, एक ही घटा रहे थे, इंटू टी इंटू टी कर दिया एरिया निकालने के लिए, एफ टी एफ टी तो टीयरिंग स्ट्रेंथ है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। जब सेक्शन दो दो की बात करी, दो पे तो चेन रिवेटिंग में तीन ही तीन ही तीन होते, तीन है, और यहाँ पे जो डायमंड रिवेटिंग है दो पे कितने, दो हो गए। जो ये वाला कोई सा भी अरेंजमेंट देख लो, ये तो पहले वाला है वेरिएशन वाला, ठीक है। प्लस यहाँ पे मैंने किया थ्री आर व्यू और यहाँ पे की है R V value. Three R V करने का मतलब ये है, तो मैं दिखा देता हूँ करने का मतलब थ्री आर वी क्यों किए, ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट होते हैं ना, ये एकदम क्लियर होने चाहिए, समझ में भी नहीं आते इतनी आसानी से। देखो जब मेरा यहाँ पे ए नेट निकालूंगा तो कितना निकल के आएगा, B minus three D into T, T मतलब थिकनेस, तो एरिया निकल के आ जाएगा, ठीक है। जब टू टू पे निकालूंगा तो ए नेट तो निकल के कितना आएगा, वो ऑब्वियसली सी बात है सेम टू सेम रहेगा, B minus three D into T, तो ये सेम टू सेम जैसा ये वाला है ऐसा ही रहेगा। पर इस पर जो स्ट्रेंथ जब निकालूंगा तो स्ट्रेंथ इस वाले सेक्शन की ज़्यादा बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी, ये वाले जो वैल्यू है रिवेट वैल्यू, तीन बोल्ट है तो यहाँ three R V, three R V इस वजह से किया कि वहाँ प्लेट को क्रैक होने से पहले जो तीन बोल्ट है उन्हें सीयर में क्या कराना पड़ेगा, फेल कराना पड़ेगा। मतलब जब ये बोल्ट टूटेंगे, जब बोल्ट क्या होंगे, टूट जाएँगे, जब ये पी वाला फोर्स है खींच रहा है, जब टूट जाएँगे तभी जाके इस प्लेट पे क्या पड़ेगा, जोर पड़ेगा इसे टेंशन में फेल कराने के लिए, क्रैक कराने के लिए। तो यहाँ पे तीन बोल्ट हैं, टूटेंगे तब जाके वो टेंशन में क्रैक होने के लिए आगे बढ़ेगी मेरी क्या प्लेट। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे प्लस में थ्री आर वी जोड़ा था अभी जो पीछे दिखाया था। सेम टू सेम अगर मैं यही काम अगर उसमें देखूँ डायमंड रिवेटिंग में, तो डायमंड में देख लूँ, यहाँ पे डायमंड पे जब मैं टू टू पे देख रहा हूँ, किस पे देख रहा हूँ, टू टू पे देख रहा हूँ, यहाँ पे मेरा कितना है, ये टू टू पे देख रहा हूँ, यहाँ पे मेरे कितने टू बोल्ट हैं, टू बोल्ट हैं, टू रिवेट है ना। और यहाँ पे जब थ्री थ्री पे मैं क्या निकालूंगा, फेलियर निकालूंगा, तो मेरा फेलियर निकालने में क्या आएंगे, कितने बोल्ट है, पहले इस वाले को शेयर में फेल होना पड़ेगा और इन दोनों को फेल होना पड़ेगा, तो तीन बोल्टों को होना पड़ेगा। तो आर जब थ्री थ्री पे निकालूंगा तो थ्री आर वी वैल्यू हो जाएगी। जब मैं टू टू पे निकाल रहा हूँ तो उससे पहले उसे क्या, जो वन वन में एक बोल्ट है उसे तोड़ना पड़ेगा, तब जाके टू टू पे मेरी प्लेट फेल होगी। क्योंकि जब जब पहले से एक झटके से बोल्ट टूटेगा तभी तो पूरा जोड़ किस पर पड़ेगा, ऊपर प्ले, कवर प्लेट के ऊपर पड़ेगा ना, तभी तो वो खींचेगी, तभी तो उस पर क्रैक आएंगे। तो इस वजह से जब मैं डायमंड रिवेटिंग की बात करता हूँ तो जो स्ट्रेंथ निकालता हूँ उसमें क्या प्लस कर देता हूँ आर बी, क्योंकि यहाँ पे एक है, यहाँ दो होते तो टू आर बी होता, चार होते तो इसी जगह फोर आर बी होता। तो वो डिपेंड करता है जिस सेक्शन पे निकाल रहा हूँ उस सेक्शन से पहले कितने रिवेट्स हैं या कितने बोल्ट लग रहे हैं, तो जितने हैं उतनी उनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, क्योंकि जब वो टीयर और शेयरिंग में फेल होंगे तब जो एकदम झटके से लोड किस पे आएगा, कवर प्लेट पे आएगा, वो क्या है, तब जाके उसमें क्रैकिंग स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे बस यही बता रहा था मैं, तो ये न्यूमेरिकल में तो मैं प्रॉब्लम देता, अब क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे जब मैं निकाल रहा हूँ चेन रिवेटिंग में पहले वन वन पे निकालूँ तो B minus three D into F T इतनी है, और अगर टू टू पे निकाल रहा हूँ तो ये है बी माइनस थ्री डी, वो तो स्ट्रेंथ तो सेम है, पर इसमें थ्री आर वी वैल्यू जुड़ गई, रिवेट वैल्यू की मतलब वो शेयरिंग में फेल होगा, तो शेयरिंग में फेल होगा तो तब जाके वो कवर प्लेट क्रैक होने की कोशिश करेंगे, उससे पहले क्योंकि वो फेल नहीं होगा तो कवर प्लेट पे एकदम खिंचाव आएगा कहाँ से। सेम डायमंड रिवेटिंग में क्या हो रहा था, वन वन पे तो एक ही बोल्ट है तो बी माइनस डी, और जब टू टू पे मैंने बात किया है तो यहाँ पे जब टू टू पे बात किया तो यहाँ पे दो बोल्ट आ रहे हैं टू टू पे, तो टू माइनस हो जाएगा प्लस आर बी, क्योंकि टू टू सेक्शन से पहले डायमंड रिवेटिंग में एक ही बोल्ट था तो सिर्फ यहाँ पे क्या है वन आर बी, लेकिन चार बोल्ट होते तो फोर आर बी निकल, कि जब चारों टूटेंगे या एक होगा तो एक टूटेगा तब जाके पूरा लोड किस पे आएगा, कवर प्लेट पे आएगा, और वो उसे क्या है खींच के जब उस पर क्रैकिंग होना स्टार्ट होंगे। तो एफिशिएंसी किसकी अच्छी है, तो इसका मैंने कंक्लूजन में ऑब्जर्वेशन में नोट डाउन कर दिया है, पढ़ते हैं बताते हैं।
फ्रॉम the above, जब ऑब्जर्वेशन वन पढ़ो, from the above table we find that it is impossible for tearing failure to happen at two two in chain riveting. Two two पे मतलब, अ, ये जो टू टू वाला पोर्शन है ये वाला, इस जगह तो उसे टीयरिंग में फेल होना इम्पॉसिबल है, क्योंकि एक तो उसकी स्ट्रेंथ है खुद की प्लेट की, उसमें से रिवेट उस प्लस थ्री आर बी जो रिवेट वैल्यू है, जो रिवेट स्ट्रेंथ है, उसकी तीन गुना स्ट्रेंथ और मिलेगी, क्योंकि वो पहले शेयर में तोड़ने पड़ेंगे तब जाके वो टीयरिंग फेल होना, तो तो इम्पॉसिबल हो जाएगा ना एक तरीके से तोड़ना, इतना लोड कहाँ से आएगा। जब अगर इतना लोड आएगा तो उससे पहले वो उस बोल्ट जो वन वन पे ही क्रैक हो जाएगा, वन वन पे एक ही बोल्ट है और वहाँ पे आप किसी अदर बियरिंग या शेयरिंग में फेल हो जाएगा, तो इस वजह से एक तरीके से इम्पॉसिबल है वहाँ पे क्या करना, फेल करना। दूसरा, in chain riveting because it is more load to fail at two two, दो दो पे फेल करने के लिए या टू टू सेक्शन पे फेल करने के लिए बहुत ज़्यादा लोड रिक्वायर्ड है। पॉइंट टू में क्या, in diamond riveting failure can happen at two two, मतलब जो टू टू पे क्या है, डायमंड रिवेटिंग में फेलियर हो सकता है, इस वाले पोर्शन में डायमंड रिवेटिंग में फेलियर हो सकता है, इस वाले पोर्शन में हो सकता है डायमंड रिवेटिंग में फेलियर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ क्या है, वन रिवेट वैल्यू है, वन रिवेट वैल्यू है, तो अगर मेरी रिवेट वैल्यू क्या, अगर मेरी रिवेट वैल्यू क्या हो गई, रिवेट वैल्यू से ज़्यादा हो गई क्या, D T into F T, D T into F T क्या है, डी टी की जो बियरिंग स्ट्रेंथ है किसकी, सॉरी वो टीयरिंग स्ट्रेंथ है वन बोल्ट की, वो ज़्यादा हो गई, टीयरिंग स्ट्रेंथ वन बोल्ट की दिखा देता हूँ, ये वाली D T into F T greater than R V, अगर आर वी की वैल्यू से ज़्यादा हो गई किसकी, टीयरिंग स्ट्रेंथ किसकी, अरे एक सेकेंड तो देखो मैं इसको जैसे ओपन करता हूँ, ये टू वाले इस वाले पोर्शन को ओपन करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, B T minus two D T F T, F T plus R V, ये वैल्यू हो रही है हमारी, ठीक है। अब D T into F T, जो D T into F T वाला पोर्शन है, डी टी दो है, two into D T F T, अगर D T into F T ज़्यादा हुई, मानो रिवेट वैल्यू मेरी क्या आई है, फाइव आई है, ठीक है, और D T into F T आ रहा है सेवन आ रहा है, सेवन आ रहा है, तो seven into two fourteen, fourteen में माइनस के हैं, इसमें से प्लस फाइव घटाओगे तो कितना बचेगा, फाइव फोर नौ बचेगा। तो यहाँ में से बी टी में से कितना घटाना पड़ेगा, B T, B T minus two into नौ, अठारह, बी टी माइनस एटीन करके कुछ घटेगा। तो अब क्या है, वहाँ से मेरे को ऑल घटाना ही पड़ रहा है दोबारा, जो टोटल वैल्यू आ रही है उसमें से फिर क्या करना पड़ रहा है, माइनस करना पड़ रहा है। तो चांसेस है कि मेरा टू टू पे क्या हो सकता है, फेलियर हो सकता है। जबकि अगर मेरे यहाँ पे जो रिवेटिंग वैल्यू क्या होती, आ, मतलब जो B T into D T होता वो क्या होता, कम होता किसके मुकाबले, आर वी के मुकाबले आर वी मेरा अगर मान के चल तो सात होता और D T into B T कितना होता, फाइव होता, तो टोटल कितना होता, टेन होता, और ये टोटल कितना होता, सेवन होता। तो माइनस टेन में सेवन गए तो माइनस थ्री घटते हैं। तो कहाँ बी में से मुझे कितना घटाने पड़ रहे हैं, थ्री घटाने पड़ रहे हैं, और कहाँ बी में से कितने घटाने पड़ रहे हैं, नौ घटाने पड़ रहे हैं। तो वो है कि वो जो क्रिटिकल सेक्शन है वहाँ पे संभव है कि वहाँ पे क्रैकिंग आ जाए। रीज़न क्या है कि अगर आर वैल्यू की वैल्यू क्या हो जाए, जो रिवेटिंग वैल्यू वो ज़्यादा हो जाए किससे, जो टीयरिंग स्ट्रेंथ है वन वोल्ट की उससे, वो चांसेस हैं फेलियर हो सकता है। तो इस बाकी तुम्हें समझ में आ जाएगा जब न्यूमेरिकल करेंगे, थोड़ा थ्योरेटिकल लग रहा है, आ, थोड़ा होता है, देखते हैं आगे। तो यही दो ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेशन है जो हमारी जो दूसरा पॉइंट याद रखना है कि डायमंड रिवेटिंग में फेलियर हो सकता है टू टू पे, और वो कब होगा, जब D T into F T की वैल्यू ज़्यादा होगी रिवेटेबल में भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। तो पैटर्न का किस तरीके से इम्पैक्ट करता है, तो इस पोर्शन में मैंने तुम्हें क्या बताया कि जो अरेंजमेंट होता है बोल्टिंग का वो किस तरीके से अफेक्ट कर सकता है टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट को, बस वही डिस्कस किया है इस पोर्शन में, ठीक है। अरेंजमेंट ऑफ बोल्ट के बाद जो हमारा अगला टॉपिक है वो है specification for pitch and bolts and rivet. ये आपको page number seventy four I S eight hundred two thousand seven जो हमारा कोड है उसमें मिल जाएगा। तो पिच क्या है, वही जो लोड के डायरेक्शन में दो बोल्टों के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमारी क्या कहलाती है, पिच कहलाती है। तो वो जो मिनिमम पिच, जो मिनिमम डिस्टेंस होनी चाहिए दो बोल्टों के बीच में, वो कितनी हो जाएगी, two point five into nominal dia bolt, मतलब जो नॉमिनल डाया बोल्ट वो, तो इतनी हमारी जो पिच हो वो होगी। ये कोड ने हमें स्पेसिफिकेशन दिया कि तुम्हें इतने से कम से कम इतनी पिच तुम्हें रखनी है, नहीं तो मिनिमम पिच कितनी रखनी है तुम्हें two point five in nominal dia of the bolt. दूसरा minimum edge distance and end distance. Edge distance कौन सी होती है, जो लोड की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है बोल्ट के सेंटर से लेके बोल्ट के जो एज होता है परपेंडिकुलर डायरेक्शन वाला, उसके बीच की डिस्टेंस क्या कहलाती है, एज डिस्टेंस कहलाती है। ये दोनों चीज़ मैं हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, पर एक बार मैं यहाँ पर दोबारा डायग्राम बना देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ये है जैसे मान के चलो, और एक दो तीन चार, तो हमारी पिच क्या होती है, पिच होती है दो बोल्टों के बीच की दूरी, कौन सी, ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली, ये मेरी क्या है, पी पिच होती है। एज डिस्टेंस क्या होता है, एज डिस्टेंस होता है ये बोल्ट के सेंटर से लेके और यहाँ से किनारे से, इन दोनों के बीच की दूरी क्या कहलाती है, मेरी एज डिस्टेंस कहलाती है, एज डिस्टेंस। और ए एंड डिस्टेंस क्या होती है, बोल्ट के सेंटर से लेके और ये वाले जो पार्ट है, इन दोनों के बीच की दूरी क्या कहलाती है? एंड डिस्टेंस कहलाती है। हम डिस्कस कर चुके हैं उसमें। और गेज डिस्टेंस क्या कहलाती है? यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच की दूरी हमारी क्या कहलाती है? जी कहलाती है, ठीक है। तो एंड डिस्टेंस होती है, एज डिस्टेंस होती है, गेज डिस्टेंस होती है, पिच होती है। तो जो हमें मिनिमम पिच देनी है वो कितनी देनी है? 2.5 point five into nominal dia of bolt, इतना कम से कम पिच प्रोवाइड करनी है जब हम बोल्ट कनेक्शन बना रहे हैं। दूसरा है minimum edge and end distance कितनी होनी चाहिए? 1.5 into dia of bolt hole. जो बोल्ट होल का जो डाया है और इंटू 1.5 ये ले लो, या 1.7 into dia of bolt hole ये ले लो। जब हम मशीन से कट करते हैं तो 1.5 into dia of bolt hole लेंगे, और जब हम उससे कट करते हैं, क्या कहते हैं, इसी तरफ कर देता हूँ, दिख नहीं रहा होगा। हम्म। जब हम उससे कट करते हैं मशीन से, लिखा है मशीन कट से, तो हम 1.5 point five into dia of bolt रहे हैं। जब हैंड कट करते हैं तो 1.7 लिखते हैं। थोड़ा 1.5 से 1.7 कर दिए क्योंकि हम हैंड से कर रहे हैं, तो वहाँ पे कट करने में एक वो जो कहते हैं ना एकदम प्रिसाइज कट नहीं होगा, तो थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा, इस वजह से थोड़ा बढ़ा दिया है। तो जो हमारी जनरली जो एंड डिस्टेंस होती है वो जनरली किस वजह से होती है? जो end distance prevent to prevent shear splitting and bearing failure of the plate. हमने जब फेलियर ऑफ प्लेट्स पढ़ रहे थे उनमें चार फेलियर आए थे हमारे, एक आया था shear failure of plate, splitting failure of bearing failure of plate, और तो उसमें जो हमारे जो और टीयरिंग फेलियर ऑफ प्लेट, जो ये तीन फेलियर थे हमारे शेयर, स्प्लिटिंग और बियर, उनको हम क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं अगर हम प्रॉपर एज डिस्टेंस और एंड डिस्टेंस अगर प्रोवाइड कर दें। तो ये हमारा पहला है कि मिनिमम पिच कितनी होनी चाहिए, minimum edge and end distance कितनी होनी चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रेम हो जाते हैं, डायरेक्ट वैल्यू याद होनी चाहिए इसकी, ठीक है। अगली बात करते हैं, अगला जो हमारा है ये maximum edge distance. Maximum edge distance कहने का मतलब ये है, आ, एक मिनट रुको इसे थोड़ा, हाँ अब ठीक है। हम्म मैक्सिमम एज डिस्टेंस कहने का मतलब ये है कि मैक्स से मैक्स हम कितनी प्रोवाइड कर सकते हैं, जो दूरी होती है ज़्यादा से ज़्यादा कितनी होनी चाहिए एक किनारे से लेके बोल्ट के सेंटर की दूरी। तो maximum end and edge distance, edge distance ये वाली बोल्ट के सेंटर से लेके और यहाँ से जो ये वाला किनारा है, ये बीच की जो दूरी होती है ये वाली, ये वाली मेरी क्या कहलाती है एज डिस्टेंस। और एंड डिस्टेंस क्या होती है, यहाँ से सेंटर से लेके लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जो ये दूरी होती है ये वाली, ये मेरी क्या कहलाती है, एंड डिस्टेंस कहलाती है, ठीक है। तो जो एंड डिस्टेंस होनी चाहिए वो मैक्स से मैक्स कितनी होनी चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये मैं ये दिखा रहा है, ये क्या दिखा रहा है हमारी एज डिस्टेंस, वो कितनी होनी चाहिए, एंड डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, ट्वेल्व टी ई। ट्वेल्व मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, टी जो थिकनेस है हमारी प्लेट की, और ई हमारी क्या है, क्योंकि हम यहाँ प्लेट कंसीडर करेंगे। प्लेट किस लिए कंसीडर करेंगे, क्योंकि हमारा जो फेलियर हो रहा है वो जनरली एंड और एंड और एज की वजह से वो कौन सा फेलियर हो रहा है, बियरिंग फेलियर और शेयरिंग फेलियर ऑफ प्लेट हो रहा है। तो यहाँ पे प्लेट का कंसेप्ट, ई क्या है, ई हमारा तुम्हारा ई ई जो हमारी वैल्यू निकालनी होती है, एप्सिलॉन बोल लो ई बोल लो, एप्सिलॉन से डिनोट कर रहे हैं, वो वैल्यू निकालने का formula under two fifty upon F Y. तो अगर हमारी कोई ग्रेड एफ वाई को अगर माइल्ड स्टील कर लें तो F mild steel F Y बराबर टू फिफ्टी होता है, तो ये वैल्यू निकल के ई की कितनी आ जाएगी, वन हो जाएगी। पर अगर जैसे ही हम एफ कोई दूसरे ग्रेड की कंक्रीट वो स्टील लेंगे तो एफ वाई की बराबर अगर फाइव हंड्रेड है तो यहाँ पर डिवाइडेड बाई फाइव हंड्रेड कर देंगे एफ वाई की जगह, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो पॉइंट फाइव निकल के आएगी। तो ये डिपेंड करता है किस ग्रेड की कंक्रीट है। तो कोड ने स्पेसिफाई किया है जो maximum edge and end distance निकालेंगे वो किस पर डिपेंड करेगी कि वो किस मटेरियल की भी नहीं है तुम्हारी वो जो प्लेट, उस पर भी डिपेंड करेगी। तो मैं जो प्लेट की ग्रेड होगी उस हिसाब से ले लेंगे। तो यहाँ पे जो थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट हो गई, ये होगी। अब जो मैक्सिमम हम डिस्टेंस को रिस्ट्रिक्ट क्यों करते हैं, क्योंकि हमें तो अच्छा है ना कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे एंड फेलियर नहीं होंगे, बियरिंग और शेयरिंग प्लेट के जो फेलियर हो रहे थे एंड डिस्टेंस की वजह से। अगर हम ज़्यादा डिस्टेंस प्रोवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सेपरेशन हो जाएगा प्लेट का। सेपरेशन होने का मतलब है जब लोड लगेगा, जब खींचेंगे तो जो आ, कुछ इस तरीके से, यहाँ नीचे थोड़ा सा मेंशन है, यहाँ से दिखाता हूँ। हम्म तो कुछ इस तरीके से ये क्या है, जैसे एक बोल्ट ये रहा, एक बोल्ट ये रहा और एक बोल्ट ये रहा, तो जब खींचेंगे दोनों तरफ से तो बीच में कुछ इस तरीके से क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी। जब कनेक्शन के दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, थोड़ा गैप आ जाएगा, गैप आ जाएगी तो थोड़ा सेपरेट होने की कोशिश करेगी। तो सेपरेशन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या प्रोवाइड करते हैं, ये हमारी जो मैक्सिमम है इससे ज़्यादा हम क्या है एंड और एज डिस्टेंस प्रोवाइड नहीं कर सकते। तो मैक्सिमम कितनी है, वही ट्वेल्व टी ई याद रखना है। टी हमारी थिकनेस है जो कौन सी प्लेट की, जो थिनर प्लेट है, जो जो कमज़ोर प्लेट होगी वही सबसे पहले वो जो करेगी ना बियरिंग में या शेयरिंग में जो फेलियर करने का काम करेगी, तो उसकी हम लेंगे, क्योंकि वो जो वो सेफ हो गई तो जो उससे मोटी प्लेट है वो तो सेफ हो जाएगी। अब लैप जॉइंट में तो मेन प्लेट ही होती है दोनों, अगर कवर बट जॉइंट की बात करेंगे तो वहाँ कवर प्लेट, अगर दोनों का सम कवर प्लेट का आ, कम है उससे जो मेन प्लेट है तो फिर वहाँ मैं कवर प्लेट कंसिडर कर लेंगे। डिपेंड करता है किस तरीके का हम जॉइंट प्रोवाइड करें, ठीक है। तीसरी यह चीज़ है हमारी अगली है कि maximum pitch of bolt and rivet और वेल्ड कनेक्शन। मैक्सिमम पिच का आ, कितनी प्रोवाइड कर सकते हैं हम, ट्वेल्व टी और two hundred which ever less. ये भी हमें क्या करना है, ट्वेल्व टी मतलब जो थिकनेस होती है थिनर प्लेट की, तो इनमें से जो मैक्सी मिनिमम होगा जो भी है बारह टी या दो सौ हंड्रेड दो सौ में से दो सौ एम में से, वो हमारी क्या होगी मैक्सिमम पिच होगी, इससे ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकता। अगर उससे ज़्यादा हम पिच दे देंगे तो वही सेपरेशन ऑफ प्लेट हो जाएगा, जो मैंने यहाँ पे नीचे लिख रखा है। अरे ये सेकंड हम्म तो यहाँ पे मैंने लिख रखा है ना, to prevent separation of plate between bolt to prevent buckling. तो ये एक तरीके से बकलिंग हो जाएगा, बकलिंग हो जाएगा। ऊपर जो हमने बताया सेपरेट हो जाना मतलब दोनों प्लेटों के बीच में गैप हो जाएगा, यहाँ पे क्या होगी वो एक तरीके से बकलिंग हो जाएगी। तो वो ये सारे कारण है वो जो सेपरेट होने के, तो उनको प्रिवेंट करने के लिए हम मैक्सिमम, मैक्सिमम एंड डिस्टेंस इससे ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकते और मैक्सिमम पिच भी इन चीज़ों से ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। अगली है मैक्सिमम पिच ऑफ बोल्ट और वेल्ड एंड टेंशन जोन। ये जो हम ऊपर वाला पढ़ा था पॉइंट फोर, वो किसे कंप्रेशन जोन के लिए, टेंशन जोन में कितनी प्रोवाइड करनी है, टेंशन जोन में हमारी जो मैक्सिमम पिच होगी वो होगी हमारी सिक्सटीन टी, मतलब सोलह टी या दो सौ, इसमें से जो भी मिनिमम होगी वो हमको क्या लेके चलेंगे, वो अपनी मैक्सिमम पिच और वो लेके चलेंगे। हाँ, मैक्सिमम पिच की बोल्ट के लिए कनेक्शन या वो उसके लिए वेल्ड के लिए किसी के लिए। इसका काम भी क्या है, प्रिवेंट करना है किसको, वो जो सेपरेशन हो रहा है प्लेट्स का उसको बचाने के लिए क्या करेंगे, इसकी जो एक मैक्सिमम जो पिच है, मतलब दो बोल्टों के जो इतना दूरी पे नहीं लगा, इससे ज़्यादा दूरी पे हम दो बोल्ट नहीं लगा सकते और इससे कम दूरी पे नहीं लगा सकते। कहने का मतलब ये है, अगर तो मैं थोड़े साफ साफ शब्दों में बताऊँ या डायग्राम को रफ करके दोबारा बना के दिखा देता हूँ। कहने का मतलब ये है, ये मेरा एक बोल्ट हो गया, ये मेरा दो बोल्ट हो गया, तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी, जो ये पिच होगी, वो अगर मैं टेंशन के लिए कर रहा हूँ, ये दोनों तरफ से खींच रहा है, तो वो क्या है सिक्सटीन टी। ये जो डिस्टेंस होगी ये वाली, ये सिक्सटीन टी या टू हंड्रेड एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर ज़्यादा करेंगे तो जो प्लेट के बीच में क्या हो जाएगा, सेपरेशन हो जाएगा, थोड़ा गैप ज़्यादा हो जाएगा, तो वो थोड़ा एक अलग अलग टाइम जब फोर्स लगाएंगे तो क्या है, ऐसे सेपरेट होने की कोशिश करेंगे इस तरीके से। ये नीचे वाले डायग्राम बनना, इस तरीके से सेपरेट होने की कोशिश करेंगे। तो उसे प्रिवेंट करने के लिए हमने क्या किया, प्रोवाइड किया। कम से कम भी प्रोवाइड करते हैं कि इससे ज़्यादा कम हमें प्रोवाइड नहीं करते, क्योंकि पास पास आ जाएंगे, फिर एक पास पास जितने हो जाएंगे तो फेलियर जल्दी होगा आपस में वो शेयर वाला। अगर करीब मान के चलो यहाँ से यहाँ पे बोल्ट लग गया मेरा, तो तुरंत के तुरंत यहाँ पे क्या है, शेयर फेलियर वाला कनेक्शन है। तो मतलब मिनिमम भी प्रोवाइड नहीं, इससे कम नहीं कर सकते और इससे ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकते। इनके बीच में हमें क्या करना है, अपनी आ, जो पिच है और एंड डिस्टेंस, एज डिस्टेंस है, उनको प्रोवाइड करना है। तो वैल्यू डायरेक्ट तो मैं याद होनी चाहिए, डायरेक्ट पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो यूज़ हो जाती हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम पिच ऑफ बोल्ट और रिवेट कनेक्शन कितने, टेंशन जोन में कितना सिक्सटीन टी और टू हंड्रेड, और कंप्रेशन में ट्वेल्व टी और टू हंड्रेड एम एम, ठीक है। अब छठवां पॉइंट है, अगर हमारे बोल्ट के इसके स्टैगर्ड पैटर्न में हो, स्टैगर्ड पैटर्न में मतलब एक ऊपर एक नीचे, एक आगे एक पीछे, तरीके कुछ इस तरीके का। एक यहाँ पे बोल्ट है, एक ये रहा, मतलब एक ऊपर है, एक सेम लाइन में नहीं है, उसके नीचे है अगला बोल्ट, ऐसे फिर आगे फिर नीचे। जब स्टैगर्ड पैटर्न हो तो वहाँ पे जो हम मैक्सिमम पिच डिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे वो कितनी होगी, एटीन टी और थ्री हंड्रेड एम एम। इनमें जो इन दोनों में से जो भी हाँ, हमारी निकल के आएगी, जो भी मिनिमम होगी वो वाली हम क्या कर देंगे, प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, if the bolt are staggered that is parallel to direction of the force, Two conceived bolt are not in same line, जब दो बोल्ट सेम लाइन में नहीं हो, मतलब दो बोल्ट सेम लाइन मतलब इस बोल्ट की लाइन ये है और इस वाले बोल्ट की लाइन ये है, तो दोनों सेम लाइन में नहीं हो, पर जब हमारी लोडिंग तो ये वाली है, लोडिंग लाइन की क्या हो, पैरेलल में हो, ठीक है, in the same line and G is not greater than seventy five M, और जो हमारी जो गेज डिस्टेंस है वो कितनी है, सेवेंटी फाइव एम एम से क्या ना हो, ज़्यादा ना हो। तो क्या अवेलेबल can be increase by, तो हम जो ये एटीन टी और थ्री हंड्रेड एम एम है, इसको हम कितना इंक्रीज़ करते हैं, फिफ्टी परसेंट इंक्रीज कर सकते हैं। That is maximum pitch अगर हमारे एटीन और थ्री हंड्रेड एम एम है तो इसको हम क्या है फोर ट्वेंटी फोर टी और थ्री हंड्रेड एम एम कर सकते हैं। ऐसा हमको कोड सजेस्ट करता है। मतलब कहने का ये है कि हमारे जैसे स्टैगर्ड हमारे ओवरऑल अगर मैं तुम्हें इसको बताऊं तो कह रहा है अगर मेरा पिच स्टैगर्ड है, मतलब जो उसमें बोल्टिंग कनेक्शन कैसे हैं, एक ऊपर है एक नीचे एक आगे पीछे, इस तरीके से कनेक्शन है, तो वहाँ पे जो मैक्सिमम हमारे पिच होगी वो कितनी होगी, एटीन टी होगी, इससे ज़्यादा हम प्रोवाइड कर नहीं सकते, ठीक है। ये हम टेंशन के लिए बात कर रहे हैं, टेंशन जोन के लिए, कंप्रेशन की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो और अगर हमारी गेज डिस्टेंस पचहत्तर से ज़्यादा है, और मतलब पचहत्तर से ज़्यादा नहीं है, तो हम इसको क्या इंक्रीज़ और कर सकते हैं फिफ्टी परसेंट, जैसे ट्वेंटी फोर टी और थ्री हंड्रेड एम एम हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये हमारे हैं स्पेसिफिकेशन है सारे के सारे कर, जो अपने कोड ने दिए हैं स्पेसिफिकेशन के लिए। अगली बात करते हैं ट्रैक बोल्ट और रिवेट और टैक बोल्ट हमारे क्या होता है। ट्रैक बोल्ट क्या होता है, ट्रैक बोल्ट एक लो ट्रां एक बोल्ट ही होता है, पर इसका काम लोड ट्रांसफ़र नहीं करना होता है। और लोड ट्रांसफ़र नहीं करना, ये बस कनेक्शन को क्या करता है, एक यूनिट करने के लिए एक, एक तरीके से वो जुड़े रहें, इस तरीके से क्या कर रहा है, उन्हें जोड़ने के लिए काम करता है। जैसे अगर मैं तुम्हें कुछ एक एंगल सेक्शन यहाँ से बना के दिखाता हूँ, एक सेकंड रुको। ये मान के चलो मेरी कोई गसेट प्लेट है, ठीक है, एक एंगल सेक्शन ये रहा, ये back to back two angle लगा दिए हैं, एक सेक्शन एंगल सेक्शन ये रहा। अब मेरा जो कनेक्शन है यहाँ पे हमने इसको क्या किया, कनेक्ट कर दिया, एक एक बोल्ट से क्या कर दिया, दोनों को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब ये मेरा जब आगे जब इसका साइड से देखोगे तुम तो ये इस तरीके से आगे जा रहे होंगे, ये प्लेट आगे जा रही होगी, ये एंगल भी आगे जा रहा होगा, ये भी आगे जा रहा होगा, तो ये दोनों पोर्शन यहाँ से तो नीचे से जुड़ गए, पर ऊपर से क्या है वो अलग अलग होने निकलने इस तरीके से इस तरफ भगने की कोशिश करेगा, इस तरफ भगने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे भी मैं क्या है टैक बोल्ट लगा देता हूँ, इन्हें क्या एक तरीके से जोड़ने का काम कर रहा हूँ। इनका काम सिर्फ जोड़ना होता है, फोर्स को ट्रांसफ़र नहीं करना होता। इस पूरे मेंबर को क्या एक यूनिट मेंबर की तरह वर्क कराने के लिए टैक बोल्ट का हमारा क्या होता है, यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है, these are the bolt use to make structure component as a single unit, मतलब जो पूरे स्ट्रक्चर अलग अलग तरीके से बिहेव ना करे, इस वजह से उसे सिंगल यूनिट की तरह बिहेव करे, तो उन्हें ट्रैक बोल्ट क्या करता है, जोड़ के रखता है। They do not take any structure, ये कोई लोड नहीं लेते, इनका काम लोड लेना नहीं होता, ठीक है। तो मैक्सिमम जो पिच होती है बोल्ट की प्लेट में, ट्रैक बोल्ट की, वो होती है थर्टी टू टी और थ्री हंड्रेड एम एम, इनमें से जो भी कम होगी वो ले लेंगे, टी वही थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट लेके चलते हैं। तो यहाँ पे तुम देख लो, यहाँ पे जैसे गसेट प्लेट है, गसेट प्लेट हमारी गिवन है और गसेट प्लेट को ये दूसरा कोई भी मेंबर है या कोई दूसरी प्लेट है उससे जोड़ा गया है, तो ये तो हमारा ये बोल्टिंग कनेक्शन हो गया, इतना वाला क्या है बोल्ट से जुड़ गया, ये मेंबर जुड़ गया। पर अब ये मेंबर थोड़ा आगे तक निकल रहा है। अब यहाँ पे मान लो दूसरी साइड भी, ये तो एक प्लेट हो गई, दूसरी साइड भी कोई प्लेट होती, ये हमारी प्लेट है, ये हमारी गसेट प्लेट है, और इसके पीछे गसेट प्लेट के पीछे हाँ एक और प्लेट लंब ऐसी नीचे तक जा रही है इस प्लेट की तरह, तो वो दोनों प्लेट अलग अलग हैं, तो वहाँ से भी हम क्या कर सकते हैं ना, जोड़ने का काम करते हैं, टैग बोल्ट यूज़ कर सकते हैं, जो एक दूसरे को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो मेंबरों को क्या है एकदम एक यूनिट मेंबर की तरह काम कराएंगे, एक मेंबर की को मतलब एक यूनिट की तरह, मतलब जब हम लोड लगाएंगे तो वो ऐसे नहीं कि लोड लगाने के बाद वो मेंबर अलग भग रहा है, वो अलग मेंबर अलग भग रहा है, तो उनके थ्रू वो जुड़ने के बाद क्या करेंगे, एक यूनिट की तरह काम करेंगे। तो इनका काम स्ट्रक्चर लोड लेना बिल्कुल भी नहीं है, ये याद तुम्हें रखना है। तो हम यहाँ स्पेसिफिकेशन में सिर्फ इतना पढ़ रहे हैं, जो डिस्टेंस होगी ट्रैक बोल्ट के, जो टैक बोल्ट होते हैं उनके बीच की मैक्सिमम जो पिच प्रोवाइड करेंगे वो थर्टी टू और थ्री हंड्रेड एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ऐसा मैं कोड क्या करता है, सजेस्ट करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे कोई स्ट्रक्चरल मेंबर तो मैं गिवन है, तो मान के चलो ये ये देखो यहाँ पे स्ट्रक्चरल मेंबर है, यहाँ पे ये एक मेरी गसेट प्लेट है, अरे एक मिनट, हम्म ये रही मेरी गसेट प्लेट है, यहाँ पे कनेक्शन हो रहे हैं, बोल्ट लगे हुए हैं। एक गसेट प्लेट ये रही, यहाँ पे भी क्या है, बोल्ट से जुड़ा हुआ। अब ये जो तीन बीच में जो बोल्ट प्रोवाइड किए गए हैं इस सेक्शन के, उनका क्या वो क्या है, टैग बोल्ट है। ये क्या है, सेक्शन अलग अलग ना हो, अगर दूसरी तरफ है, इनको एक यूनिट कराने के लिए इनको जोड़ा गया। तो इन टैग बोल्ट का काम क्या है, पूरे मेंबर को यूनिट करने के लिए, मतलब एक साथ काम कराने के लिए इन टैग बोल्टों को जोड़ा जाता है, ना कि लोड लेने के लिए, ठीक है। तो वो ये बस इसमें वही समझा रहा था। गसेट प्लेट क्या होती है, वैसे गसेट प्लेट क्या होती है, इससे डिफरेंट डिफरेंट मेंबर आके जुड़ते हैं। जैसे ये मेरी गसेट प्लेट है, जैसे मैंने तुम्हें बताया है, और इससे डिफरेंट है, एक तो यही मेंबर आके जुड़ गया, ये वाला जो ये एक कौन सा, एक ये वाला मेंबर जा रहा है, ये जुड़ गया, एक ये वाला मेंबर जा रहा है। तो गसेट प्लेट का काम ही होता है कि डिफरेंट डिफरेंट मेंबरों को आपस में क्या कर दिया, मतलब उस पॉइंट पर जाके जुड़ते हैं, ठीक है। आगे करते हैं maximum pitch of track rivet when steel section like angle channel T section are use tension member बराबर वन थाउजेंड एम एम। दो जब हम स्टील के सेक्शन यूज़ करते हैं, चैनल वगैरह टी सेक्शन यूज़ करेंगे, तो वहाँ पे जो यूज़ होगी, जो मैक्सिमम पिच होगी वो कितनी होगी, वन थाउजेंड एम एम। ये चीज़ तो तुम्हें बस डायरेक्ट याद करनी है, अब इनका कोई वो नहीं है कि इसको कोई समझने का कुछ नहीं है कि मैक्सिमम पिच हम इससे ज़्यादा नहीं दे सकते। टेंशन मेंबर में एंगल और चैनल सेक्शन यूज़ करेंगे तो मैक्सिमम पिच हमारी कितनी होगी, वन थाउजेंड एम एम से ज़्यादा नहीं दे सकते। तो जैसे यहाँ पे कि मैंने चैनल सेक्शन यूज़ करेंगे ये वाली, तो ये वाला जो बोल्ट का कनेक्शन हमारा क्या एक तरीके से टैग बोल्ट की तरह प्रोवाइड किया गया है। तो डिफरेंट डिफरेंट मेंबर है, डिफरेंट डिफरेंट का काम होता है प्रोवाइड करने का और करने का, ठीक है। आगे बात करते हैं अगला, when the steel section are used as a compression member, pitch of the tack bolt should not exceed six hundred M M. Steel section use, जैसे यहाँ पे हम ऊपर वाले में क्या कर रहे थे, एंगल और चैनल वगैरह यूज़ हो रहे थे, तब हम कितनी प्रोवाइड कर रहे थे कि वन थाउजेंड एम एम, जब वो टेंशन मेंबर की तरह यूज़ हो गए। अगर हम यहाँ कंप्रेशन मेंबर की तरह यूज़ करें, जैसे एंगल हो गया या आई सेक्शन हो गया, चैनल सेक्शन हो गया, तो वहाँ पर जो मैक्सिमम डिस्टेंस होगी वो कितनी है, छः सौ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लेस वैल्यू है क्योंकि यहाँ पे बकलिंग प्रॉब्लम होती है। कॉलम में हमारा क्या होगा कि वो आ, लोड लगेगा तो वो बकल होने की कोशिश करेगी ना, और बकल अगर ट्रैक बोल्ट ज़्यादा दूरी पे होंगे तो वो ट्रैक बोल्टों के बीच में से ही बकल हो जाएगा। तो उस चीज़ को क्या करना, प्रिवेंट करने के लिए इसकी जो ट्रैक बोल्ट के जो बीच की दो डिस्टेंस है वो हमने क्या कर दिए, कम कर दिए। मेरे कहने का मतलब ये, जैसे मेरे कॉलम है तो एक बोल्ट ये रहा और एक बोल्ट ये रहा, तो इन दोनों के जो बीच में क्या हो जाएगी, बकलिंग हो जाएगी अगर ये मेरी जो टैक बोल्ट की डिस्टेंस ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये है रीज़न है कि क्यों कंप्रेशन में कम कर दी। तो ये तुम्हें याद रखना है, ये भी एक स्पेसिफिकेशन है कि टैक बोल्ट जब यूज़ करते हैं उनकी मिनिमम पिच कितनी होनी चाहिए, मतलब मैक्सिमम पिच किस कितनी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर एट जो तुम्हें याद करना वो है dia of bolt hole. It depend, ये हमारी उस पर डिपेंड करती है जो हमारा जो बोल्ट है वो उसका डाया कितना है। तो अगर नॉमिनल डाया बारह से चौदह एम एम के बीच है तो हम वन एम एम एक्स्ट्रा मतलब थर्टीन एम एम का हम क्या है वो होल बना सकते हैं। सोलह से चौबीस के बीच में अगर सोलह एम एम का है तो सत्रह एम एम होल्ड कर देंगे, मतलब अठारह एम एम कर देंगे, दो एम एम एक्स्ट्रा कर देंगे। चौबीस से ज़्यादा है तो मतलब अगर सत्ताईस है तो उसमें तीन और जोड़ देंगे, तीस एम एम का होल्ड करेंगे। तो होल्ड डिपेंड कर देगा कि हमारा नॉमिनल डाया बोल्ट का कितना उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। Diameter of bolt hole is slightly more than nominal diameter so that bolt can easy place. क्यों ज़्यादा रखते हैं कि वो कि आसानी से प्लेस हो सके, ठीक है। पॉइंट नंबर नौ, नॉमिनल डाया ऑफ बोल्ट कैसे निकालने हैं, मतलब हाँ हाँ nominal dia of bolt use for plate is found from Unwin's formula. हमारे पास एक फॉर्मूला आता है जिसका यूज़ करके हम क्या करते हैं, जैसे तुम डिजाइनिंग करोगे, अब डिजाइनिंग दो मेंबरों को जोड़ रहे हो, अब वहाँ पे तुम्हें कि जो ये निकालना है कि तुम्हारे कि बोल्ट कितने डायमीटर का लेना है, क्योंकि अच्छे अच्छे जितना मोटा मतलब बोल्ट जितनी डायमीटर का होता है, अगर अच्छा मटेरियल यूज़ हुआ है तो उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। तो कितना तुम्हें लेना है वो डिपेंड ये भी पड़ता है कि कवर प्लेट कौन सी यूज़ कर रहे हो, क्योंकि अगर तुम ज़्यादा स्ट्रेंथ का बोल्ट ले लो और तुम्हारी कवर प्लेट लेस स्ट्रेंथ की, वहाँ पर इतना लोड चाहिए भी नहीं, तो लेस स्ट्रेंथ की कवर प्लेट ले ली तो बोल्ट और इतना हैवी हो जाएगा कि वो कवर प्लेट को ही फेल कर देगा, बियर बियर में बियरिंग में फेल कर देगा। तो इतनी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मतलब पूरे प्लेट को मतलब नुकसान पहुँचाएंगी। तो इस वजह से मतलब कोई बोल्ट का इतना साइज़ चूज़ करना है, वो एक अनवेन साइंटिस्ट है जिन्होंने हमको एक फार्मूला दिए जिसे हम अनवर फार्मूला कहते हैं। तो वो वो दोनों में रिलेशन है किसके बीच में, नॉमिनल डाया ऑफ बोल्ट में और प्लेट में। तो वो थिकनेस के हिसाब से हम क्या है अपना नॉमिनल डाया डिसाइड कर सकते हैं, जिससे हमारी प्लेट भी फेल ना हो। और मतलब ऐसा है कि कम डायमीटर का फोल वो मैं अगर बोल्ट चूज़ कर लूँगा तो फिर वो प्लेट फेल कर देगी बोल्ट को। तो एक दोनों में रिलेशन होना चाहिए। तो दोनों में एक कोरिलेशन हमारी जो उनविन फार्मूला है फाइव बराबर six point zero four under root T, T है थिकनेस ऑफ प्लेट। तो ये टी हमारी जो प्लेट होती है वो वाला यूज़ कर लेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग एम्पेरिकल फार्मूला है, डायरेक्ट तुम्हें क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे डिफरेंट डिफरेंट स्पेसिफिकेशन थे जो तुम्हें याद होने जाने चाहिए।
तो मैंने डिस्कस करती हैं। अब बस एक छोटे से एजप्शन है दो तीन, इनको और समझ लो। देखो वैसे हम क्या करते हैं कि हम पहला एजप्शन ये कि हमारा जो लोड अप्लाई करते हैं तो हम ये मानते हैं कि पूरा का पूरा लोड क्या है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो रहा है सारे बोल्टों में। अगर एक हज़ार है तो किलोन्यूटन का लोड है और मेरे सौ बोल्ट है, मतलब दस बोल्ट हैं, तो हर बोल्ट पे सौ सौ किलोन्यूटन के क्या आ रहा है, लोड आ रहा है। तो पहला एजप्शन में यही है कि the applied actual load जो applied is assume to be shared by all the bolt equally, but when the applied load is within proportional limit outer bolt take more load than inner bolt. Proportional limit में कहने का मतलब ये है कि जहाँ स्ट्रेस प्रोपोर्शनल किसके स्ट्रेन के होता है तो उस केस में क्या होता है, आउटर बोल्ट ज़्यादा लोड लेते हैं as compare to inner bolt के। The above assumption is valid at coalesce load only. At coalesce condition all the bolt yield and share the load equally. कहने का मतलब ये है कि इस को समझाने का है कि हम ये एजप्शन मान के चलते हैं कि सारा लोड, सारे बोल्ट इक्वली लेंगे, पर ये कंडीशन तभी पॉसिबल है जब मेरा कोलस लोड हो। कोलस लोड क्या होता है कि जब मेरे बोल्ट यील्ड कंडीशन पे पहुंच जाएंगे, सॉरी अल्टीमेट कंडीशन पे पहुंच जाएंगे, जहाँ सारे बोल्टों की स्ट्रेंथ इतनी है उससे ज़्यादा ले नहीं सकते। जब जब लोड आया तो पहले बोल्ट ने लिया उतनी स्ट्रेंथ, अब उसमें बस की नहीं है बियर करना और लोड, तो बाकी दूसरे ने लिया, तीसरे ने, सारे बोल्ट अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे पहुँच गए। तो वो मेरा उस पोजीशन पे क्या है, वो जो टोटल लोड आ रहा है वो सारे बोल्टों में अपने कोलस लोड पे क्या होगा, इक्वल होगा। पर अगर बात करें अगर वो लोड प्रोपोर्शनल लिमिट में हो, प्रोपोर्शनल लिमिट में कहने का मतलब है जिसके इसमें स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन है। अब जो लोड आया वो क्या है, प्रोपोर्शनल लिमिट तक है, लोड आया, लोड की वजह से जनरेट हुआ। अब क्या है, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है, क्योंकि अब लोड और बढ़ेगा तो वो क्या, वो अपने हिसाब से कोई यील्डिंग में चले जाएगा बोल्ट, दूसरा यील्डिंग में नहीं गया अभी, तो वो आगे पीछे उनके बीच में क्या है, जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो प्रॉपर एक तरीके से यूनिफॉर्म नहीं होगा, इक्वली नहीं होगा। तो ये जो कंडीशन है एजप्शन हमारा वैलिड हो सकता है जब कोलस लोड पर यील्ड कंडीशन में हमारा वैलिड नहीं मानते हैं इसको, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, the effect of bending is neglected to ensure that the bending stress less I S eight hundred two thousand specify that grip length is does not greater than five D. वो कहता है कि जो हम आ, मैंने बताया था ना जो लैप जॉइंट करते हैं तो लैप जॉइंट में क्या होता है कि लाइन ऑफ एक्शन दोनों फोर्सों का सेम नहीं होता दोनों मेंबरों का, जिसके कारण कपल जनरेट होता है, कपल के कारण बेंडिंग स्ट्रेस जनरेट हो रहा है जब हम लैप जॉइंट पढ़ रहे थे। तो अब वो लैप जॉइंट की वजह से बेंडिंग मोमेंट आया, बेंडिंग स्ट्रेस जनरेट हो रहा है, वो बेंडिंग स्ट्रेस जनरेट हो रहा है तो वो उसके लिए अलग से डिजाइनिंग करेंगे, पर हम उसको नेगलेक्ट करके चलते हैं, ऐसा कोड कहता है। नेगलेक्ट कब करके चलते हैं, जब हमारी जो ग्रिप लेंथ है वो does not greater than five D. D यहाँ पे क्या है, dia of bolt hole, sorry dia of bolt. तो इससे ज़्यादा अगर डी नहीं है तो हम क्या करके चलते हैं, मान के चलते हैं बहुत कम बेंडिंग स्ट्रेस है तो उसे हम क्या कर सकते हैं, नेगलेक्ट भी कर सकते हैं। हाँ, अगर L G greater than five D हो जाता है तो हम एक रिडक्शन फैक्टर का भी यूज़ कर सकते हैं, और उसमें रिडक्शन फैक्टर में जो स्ट्रेंथ निकल के आएगी जो शेयरिंग स्ट्रेंथ निकल के आएगी तो वो क्या है आ, मतलब जब माने शेयरिंग स्ट्रेंथ हंड्रेड आई तो रिडक्शन फैक्टर का यूज़ करके उस शेयरिंग स्ट्रेंथ को वो क्या कर देगा, थोड़ा कम कर देगा, एट्टी कर देगा, सेवेंटी फाइव कर देगा। तो वो जो स्ट्रेंथ मैंने कम के लिए वो जो एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ जो मैंने कम की है वो बेंडिंग स्ट्रेस को क्या कर लेगी, मैनेज कर लेगी, बराबर कर लेगी। पर अगर ग्रिप लेंथ एट डी से भी ज़्यादा हुई तो हमें सेक्शन क्या करने का दोबारा से क्या है रीडिज़ाइन करना पड़ेगा, तब हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि एडिशनल बेंडिंग स्ट्रेस जनरेट होंगे तो वो स्ट्रक्चर फेलियर की तरफ ले जाएगा, ठीक है। तो एक्चुअल में क्या करते हैं, बेंडिंग स्ट्रेंथ नेगलेक्ट लेके चलते हैं और जो हमारी ग्रिप लेंथ होनी चाहिए वो कोशिश करनी चाहिए फाइव डी के आ, कम अंदर ही अंदर हो। ग्रिप लेंथ क्या होती है, दोनों के बीच की जो दूरी होती है, जो डिस्टेंस होती है जोड़ने की, ये वाली, ये वाली दूरी क्या है ग्रिप लेंथ, ठीक है। तो तीस दो एजप्शन में तुम्हें समझा दी। तीसरा एजप्शन क्या है, tensile stress, shear stress and wearing stress assume to be uniform their respective cross section. तो हम ये मान के चलते हैं कि सारे के सारे ये स्ट्रेसेस कैसे हैं, यूनिफॉर्मली काम करेंगे अपने किस पे, क्रॉस सेक्शन पे। जब आ, जो जॉइंट का बट जॉइंट हो या लेफ्ट जॉइंट का हो, ये भी एक एजप्शन मान के चलते कि यूनिफॉर्म होने चाहिए। एक्चुअल में तो तुम्हें पता है यूनिफॉर्म तो हो ही नहीं सकते, कोई भी मटेरियल तो होमोजीनियस आइसोट्रोपिक है ही नहीं। होमोजीनियस आइसोट्रोपिक होना ही मटेरियल को क्या करता है कि यूनिफॉर्म बताता है कि ये सारी चीज़ें उसमें जो भी मैकेनिकल प्रॉपर्टी होंगी, यंग मॉडुलस प्लास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी और जो भी है सारे की स्ट्रेन एनर्जी वगैरह सब क्या होंगे यूनिफॉर्म। बट कोई भी पॉसिबल ही नहीं है कि कोई मटेरियल इतना आइसोट्रोपिक और होमोजीनियस आइडियली है ही नहीं। आइडियली हम मान सकते हैं, वैसे पॉसिबल नहीं है। चौथा, in the design of bolted joint the most considerable is G minus D into T into does not greater than N into R B. यही जब हम वो भी अरेंजमेंट ऑफ बोल्ट पढ़ रहे थे तो उनमें मैंने एक चीज़ बताई थी ना तुम्हें कि कौन सा क्रिटिकल होगा, जब आर बी से अगर ज़्यादा वैल्यू होगी तो मेरा क्या है, एक हमने ये पढ़ी थी ना, ये क्या फॉर्मूला था, डी इंटू टी पढ़ी थी, किससे, रिवेट वैल्यू से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, याद थी ये सारे, ये था सॉरी ये वाला था, मतलब रिवेट वैल्यू उससे ज़्यादा होनी चाहिए तो मेरा क्या हो जाएगा आ, कि मेरा सेक्शन फेल नहीं होगा, क्रिटिकल नहीं होगा। अगर रिवेट वैल्यू अगर ज़्यादा हो जाएगी तो वहाँ पे मेरा उल्टा शायद मैं बोल रहा हूँ, मुझे रिमेंबर नहीं, तो मैं वहाँ पे डिस्कस किया था वो वाली चीज़, तो उस चीज़ को देखो क्या किया था, देखते हैं एक बार कहाँ है वो। हम्म जी रही। तो हम यहाँ पे क्या कह रहे थे, ये रहा point, D T F T always greater in diameter failure can happen if अगर D T F T greater than rivet value से, मतलब जो हम बोल्ट, हाँ अब समझ में आया, ठीक है। तो जो हमारा बोल्ट होल में से जो हम वो घटा रहे हैं, जो उसमें से जो जिस जगह हमारे बोल्ट आ रहे हैं उनका जब उस जगह से प्लेट का एरिया घटा रहे हैं तो वहाँ पे क्या करना है हमें कि अगर मेरी वो जो एरिया घट रहा है उसकी स्ट्रेंथ बोल्ट स्ट्रेंथ से ज़्यादा है तो वो क्या है वहाँ पे फेलियर हो सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पे बताइए इसका, वो तो डिस्कशन तो हमने वहीं कर लिया था उसी जगह, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा क्या कर सकते हैं, यहाँ पे वही यही तो in the design of bolt gun the most important considerable यही है कि यहाँ पे जब जब हम वन वन सेक्शन पे uh, लेके डिजाइन कर रहे हैं तो G minus D T into always greater than N, मतलब ये रिवेट वैल्यू हमेशा अच्छी खासी होनी चाहिए, मतलब ज़्यादा होनी चाहिए जिससे कि उस सेक्शन पे फेल ना हो, ठीक है।